लाकणी तालुकामा सतत वर्षी रहिल वर्षादने खेडु तोनी मुस्केली वदारी छे मंग फड़ी कपास बाजरी अने तल जिवा पाको निश्फर थैं जत्ता केडु तो पाइमाल बनी गया छे लाखनी दालोकामा चालू वर्षे खेडू तो ए खरीफ पाक नू वावेतर कर्या बाद सारो एव वर्साद वर्षी होतों जेने पगले खेडू तो वर्गना पाक ना सारा उत्पादनी आसा बंदाई हती परन्तु पाचर्णा दिवसों मा सतत वर्षी रहेर वर्षाद थी खेतरों मा पाणी भरावाना कारणी बाजरी जुवार, मगफळी अने तल जिवा तैयार पाकोने भारे नुक्षान पहुंचियो छे बनास कठा मा वर्षी रहेला सतत वर्षाद ने लिए जिल्ला मा खेडूतों नी हालत कफोडी बनी छे पाचो तरो वर्षाद खेडूतों पर आफ़त बनी ने वर्षी रहो छे मोंगा बिया रणों और खातर नों उप्योग करी वावेतर करेला पाक ने बचाववा मोंगा भावनी दवानों छंटकाव साथे अथाग परिस्रम कर्यों छे जो के मोटो खर्च अने महिनत बाद तैयार करेला चोमासू पाक लणनी करवानी अनी पर छे त्यारे लाखनी तालोकाना विस्तारों मा छेला केटलाक समयती वर्साद वरस्ता बाजरी तल मग फळी अने जुवार सहीत पाको निश्फर थाई गया छे अत्यारे तो कुद्रस सामे लाचार बनी गयला खेडू तो सरकार सामे मददनी मिंट माटी बैठा छे अने पोताना खेतोरों मा थैल नुक्षान नो सर्वे थाई अने सरकार तरप्ती योग्या आर्थिक सहाई मडे एवी मांग करी रहया छे रिपोटर भम्राजी वागेला बनासकाठा लाखनी बनासकाठा लाखनी तालुगामा गई राते आवेला वर्षाद ना कारणे अत्यारे आसो महिनानी अंदर ताल, बाजरी, जुवार, मगफळी जेवा पाको नू कापणी चालू गोईशे अने आ समय गाला दर्मियान गई रात्रे ओसिन्तू वर्षाद आवता बाजरी ना पाक, मगफळी ना पाक अने चुवार ना पाक ने मोटू नुक्षान थेवचे अत्यारे कापणी ना समय मा बाजरी ना डून्डवा चमीन ने अडेला ओवा थी, गईकालना वर्षाद ना काणने बाजरी उगवानो पन पहे शे अने आना काणने फेडू जोने मोटू नुक्षान थे